नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Haryana CHO वैकेंसी के रिगार्डिंग ये वीडियो रहने वाली है। कैसे क्या कुछ है, थोड़ी सी बैड न्यूज़ आप लोगों के लिए है, तो वो सब चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहे। अगर आप लोग अपने ग्रुप से नहीं जुड़े तो जुड़ सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक दिया हुआ है, जो भी अपडेट रहती है वहाँ पे मैं डालता रहता हूँ, ठीक है। वीडियो हर चीज़ पे बनानी संभव नहीं होती है, ठीक है। तो जो भी है जुड़ सकते हो आप लोग, और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूले। सबसे पहले मैं अगर बात करूं, ये केस जो नई वैकेंसी है अपनी Haryana CHO की सात सौ सतासी, उसके रिगार्डिंग है, ठीक है। इसके अंदर क्या है वो भी आप लोगों को बताऊंगा। इसके अंदर चार हियरिंग हो चुकी हैं, चार अप्रैल को हो चुकी है, पाँच अप्रैल को, सत्ताईस अप्रैल को, चौदह जुलाई को, ठीक है। पहले मैंने ये देखा, बट इसमें कहीं भी जो ये सात सौ सतासी वाला एडवर्टाइजमेंट मेंशन नहीं था, पॉइंट मेंशन नहीं थे, ठीक है। बस जवाब नहीं दे रखा, नहीं दे रखा, इन इन पॉइंटों का जवाब नहीं दे रखा, इस तरीके से ये पीडीएफ आ रखी है, मैंने चारों देख ली है, ठीक है। और ये भी ध्यान दें, इसकी नेक्स्ट हियरिंग है वो बीस सितंबर दो हज़ार बाईस को है। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा केस की बात करूँ तो आप लोगों को बता देता हूँ, जैसे जो बीएमएस वाले कैंडिडेट हैं उन्होंने ये केस कर रखा है, और किस चीज़ को लेके है, जो पाँच नंबर आप लोगों को मिले हैं C C H certificate, M L H P वाले जो सर्टिफिकेट है उसके बेसिस पे दो हज़ार बीस के बाद के जो कैंडिडेट है उनको, या फिर ऑलरेडी कहीं ना कहीं पहले सी एच ओ लग चुके हैं तो उनको वो सी सी एच का कोर्स करवा दिया गया था, उनको पाँच नंबर मिल लेते, ठीक है। तो उन पाँच नंबर को लेके बी एम एस वालों ने केस किया कि भाई ये नंबर इनको क्यों दिया जा रहा है, हालांकि हमारे, हम तो इनसे पीछे ही रह जाएंगे इस बेसिस पे, तो क्योंकि बीएमएस के अंदर सीसीएच कोर्स का कोई भी प्रावधान नहीं है, तो हालांकि किसी भी कैंडिडेट को पाँच नंबर नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ के रिगार्डिंग ये केस है, मतलब और भी पॉइंट हो सकते हैं, बट एक पॉइंट ये भी है, ठीक है। दूसरी चीज़, जैसे ये पीडीएफ मैंने देखी तो लगभग सात या आठ पॉइंट इन्होंने मेंशन कर रखे हैं, जिनमें से हर के अंदर जैसे दो तीन दो तीन दो तीन पॉइंटों का जवाब देते जा रहे हैं। अभी जो लास्ट हियरिंग हुई थी उसके अंदर पॉइंट नंबर पाँच जो था इनका, ठीक है, उनका जवाब नहीं दिया गया है, ठीक है, यानी कि पेंडिंग अभी जवाब देना, और वो जवाब दिया जाएगा नेक्स्ट हियरिंग पे। तो ऐसा हो सकता है अब इस केस की वजह से कि थोड़ा सा आप लोगों का रिजल्ट है वो डिले हो, फाइनल रिजल्ट, यानी कि हो सकता है कि ये जो नेक्स्ट डेट है बीस सितंबर, तब तक रिजल्ट ना आए। देखो भाई, पहली बात तो स्टे नहीं है, ठीक है, स्टे बिल्कुल भी नहीं है, कहीं पे भी मेंशन नहीं है, बट जब तक जवाब नहीं देते कहीं ना कहीं ऐसा चांसेस होते हैं कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो न आए, ठीक है। बाकी बीच का रास्ता अगर एनएचएम कोई निकालना चाहे तो अलग बात है।
वो जो भी कोई अपडेट रहेगी वो अपने ग्रुप के अंदर आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दूंगा। बाकी तब तक बार बार मैसेज न करें कि भाई रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा। अगर बीच का रास्ता कोई ना कोई निकल जाता है, या फिर जैसे ये होता है कि जो एडवर्टाइजमेंट के अंदर जो भी मेंशन होता है, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, जो भी मान लें नंबर के रिगार्डिंग है, ठीक है, वो चेंजेस नहीं होते हैं। वो जो भी रूल है एडवर्टाइजमेंट के अंदर वो वैसा ही रहता है, उसको थोड़ा सा चेंज करना मुश्किल होता है। बाकी देखो हाई कोर्ट के अंदर केस है तो कहीं ना कहीं कुछ भी बीच से रास्ता निकल सकता है, जो भी है, मान लो कोई भी डिसीजन उनका रह सकता है और वो फॉलो भी करना होता है एनएचएम को, जो भी डिपार्टमेंट एनएचएम के अलावा कोई भी हो उनको सभी को करना होता है। तो कहीं ना कहीं ये भर्ती है वो असमंजस के अंदर फंस गई है। थोड़ा सा रिजल्ट डिले होने के पूरे पूरे चांसेस हैं अब आप लोगों के, ठीक है। और ये इसी वैकेंसी के रिगार्डिंग है जो सात सौ सतासी वैकेंसी है, क्योंकि एक कैंडिडेट है कोई बीएमएस, उनसे मेरी बात हुई है तो उन्होंने ये सब चीज़ें बताई हैं। क्योंकि किसी भी ये जो चारों पीडीएफ इस केस की, इनके अंदर ऐसा कोई मेंशन नहीं है कि सात सौ सतासी वाली वैकेंसी के अंदर। बाकी उन्होंने जब बताया तब पता चला कि भी ऐसे ऐसे है, ये पेंडिंग है, ये पॉइंट जब तक ये पेंडिंग पॉइंट पे जवाब नहीं दे देते तब तक इस भर्ती की प्रोसेस आगे होनी मुश्किल है, ठीक है। हालांकि मैं इस बात से बिल्कुल एग्री हूँ, जब तक ये सभी चीज़ें क्लियर नहीं की जाती हैं एनएचएम की तरफ से तब तक ये है। बाकी बीच का रास्ता की अलग बात है, कोई निकाल ले तो एनएचएम वो भी सही है, ठीक है। बाकी जो भी रहेगी आप लोगों को बता दिया जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।